Good morning students, I hope you all are well and fine. Today we are going to start with our fourth chapter. आते सुआ процессō ओली काहने, जो ऑच्छे मन्जीत कोर अंबालवी द्वारे लिखी गई कविता है. ये बच्चे जीत को रमबालवी इस दे राइटर हान। वो की लिख दे हान बच्चे इसका विता वेच कि तिन रंगांदा चंडा सड़ा चुल्ले विच असमान नीवे। निशानी है चंडे पिछे मुड़ों ही यसी लाख ओंकडा चल दे हान। बरुद्दा दिया अग्गा दे विच लाट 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 बढ़ दे हान। बढ़ दे हान। बिर्थी ना जाए दित्ती साड़ी शीद्दा दी कुर्बान नीवे। तिन रंगांदा चंडा सड़ा चुल्ले विच असमान नीवे। बढ़ दे हान। बिर्थी जाए दा मतलब है बच्चे वियर्थ जाना। बिर्थी दा मतलब है वियर्थ पाव की ओ जड़ी शीद्दा दी कुर्बानी है ओ वियर्थ ना चले जाए। इसलेए जड़ी शीद्दा दी कुर्बानी है उन्हों सानू याद रखना चाहिदा है। तिन रंगा दा चंडा है है सानू बड़ा प्यारा है पाव की ओ जड़ा तिन रंगा दा चंडा है इस नाल सानू बहत प्यार ते मो है। अजाद्दी दा परतीक ए साड़ा लगदा बड़ा नियारा है पुलके वी ना करे कदे कोई इस दी नाल नदानी वे। ये थे बच्चे परतीक दामतलब है चिन जिन्यों सी सिंबल वी केंदे हा ते जड़ा बच्चे चंडा है साड़ा अजादी दा परतीक है जड़ो बच्चे साड़ा देश आज़ाद हुए आसी उधों अई चंड़ा लहराए गया आसी इसलिए अजादी दा परतीक नहीं करनी चाहिए थे नदानी दा मतलब है बच्चे मूर्खता नदानी दा मतलब है मूर्खता तिन रंगा दा चंडा साड़ा चुल्ले इसमानी वे चंडा चुल्लदा रहे हमेशा देश दी यहे शान है रैनी बैनी बोली साड़ा देश महान है पाव की रेड़ा साड़ा त्रंगा चंडा है, वो हमेशा सड़े देश दी शान है, आन बान शान है, तेश दी जड़ी रैनी बैनी है, बोली है, इसे करके ही साड़ा लेड़ा देश है, वो महान है। पाव की पारदी जिन्द जान है, केसरी रैंग कुरवनी बाड़ा, याद सबनू रखना चाहिदा है, बच्चे देड़ा केसरी रैंग है, ओहो सानू याद रखना चाहिदा है, तेड़ा चिट्टा रैंग है, वो अमन शान्ती दा परतीक है, बच्चे चिट्टा रैंग शांतिधा परशी परतीक है जो कि कारकार विच रुशनाईदा पाव की जिस्ती जड़ी चमक है ओहो कारकार विच रशनोंदी है थे रुशनाईदा मिन्स है बचे सुनेहां दिन्दा रुशिनाई दा मेंज सुनेहां दिन दा, की ज़िड़ा जिवर्टी, जिस दीछालक लसानी दा मेंज जिश वर्गी जिस वर्गी चमक होर ना हुए पाव की जिस दी चमक इसे होर वर्गी ना हुए इस दी जड़ी चमक है वो लसानी है तेहे खुशहाली दा हर्यावल दा परतीक है कुर्बानिया दे राते चल के चंडा असी चुलाया है लहु जिगर्दा सिंज के इसनों दुनिया विच चमकाया है कि अन्दे हन बचे थे कि जड़ा कुर्बानिया दे राते चलके जड़ियां साधे देश नों अजाद करन दे लड़ाईयां हुई यां जंगा हुई यां उन्ना दी जड़ा वारंते ही इस टंडे नों नमारूप मिलिया है त उन्ना अपने लगु जिगर्दा लगु औनुझ सिंज के पाव की उन्नको खून देखे इस दुनिया विच शबड़ा नाम जड़ा हैगा बच्च उचमकाया है इसलिए केंदे आनके बार दित्ती है एस लई अपनी सोहल जवानी वे तिन रंगान दा चण्डा साढ़ा चुले विच असमानी है पाव कि जड़ी अपनी जवानी सी, अपनी सोभल जवानी सी, अपने देश नो अजाद करवाण दे लेई, इस चंडे नो चलोण दे लेई, उसना ने देश लेई अपनी जड़ीयां जानना हैं, बच्चे उहो कुर्बान कर देती हैं सो बच्चे इस कविता विच सानू की सुनिहा मिलदा है, सानू की सिट्टा निकलदा है इस कविता विच ए सिख्या मिलदी है, कि बच्चे जो सानू इस कविता तो जड़ी सिख्या है मिलदी है, वो कि सानू सडेड तरंगा चंडा है, उस दा सानू सितिकार करना चाहिदा है इसना प्यार करना चाहिदा है इसले ही सारे देश पकता है जड़े जो उन्हाने करवानिया कितिया हन उन्हानों भी याद रखना चाहिदा है तुसी भी इस कवितानों पढ़ना है याद करना है so we will meet again in the next class so thank you so much बच्चे have a nice day